हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं पंडित BalramPandey, हाजिर हूं मीन राशि वालों का 2023 का वार्षिक राशिफल लेके। जानेंगे मीन राशि वालों के लिए 2023 कैसा रहने वाला है, क्योंकि 2023 में साढ़े साती की शुरुआत भी मीन राशि के ऊपर होने वाली है। तो कैसा रहेगा करियर के लिहाज से 2023 कैसा रहने वाला है, धन की स्थिति, घर परिवार की स्थिति, स्वास्थ्य की स्थिति और स्टूडेंट के लिए 2023 कैसा रहने वाला है, हम इन सभी विषयों पर बात करेंगे। और लास्ट में बात करेंगे उस उपाय की जिससे साढ़े साती होने के बावजूद भी आप 2023 को बहुत बेहतर वर्ष बना सकते हैं। 2023 में आप अधिक से अधिक लाभ ले सकते हैं। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। 2023 की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। 2023 में सभी समस्याएं दूर हों और आपको नित नई सफलताएं प्राप्त हों। 2023 में भगवान कुबेर और माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बरसती रहे, जिससे सभी धन की समस्याएं दूर हो जाएं, घर परिवार में खुशी का माहौल रहे, सभी लोग आपस में मिलजुल के रहें। 2023 में सभी स्टूडेंट को मनचाही सफलताएं प्राप्त हों और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हों, यही भगवान से कामना है। मीन राशि वाले बहुत ही स्वाभिमानी होते हैं। मीन राशि वालों को यदि कोई थोड़ा भी अपमान कर दे उनको सहन नहीं होता है। मीन राशि वाले हर कार्य को बहुत सोच विचार के करते हैं, क्योंकि मीन राशि वैसे भी दो स्वभाव राशि मानी जाती है। मीन राशि वालों के साथ आपके साथ ये अक्सर होता होगा कि आप कोई चीज़ सोचते हैं तो लगता होगा कर लूं और कभी लगता होगा ना करूं, तो ये स्थिति हमेशा बनती रहती है, जिसकी वजह से आपको ये हमेशा होता है कि यदि कोई व्यक्ति कह दे हाँ ये सही है, यदि कोई कह दे, आ, जानकार व्यक्ति कह दे कि हाँ ये चीज़ सही है, तो उसको कर लिया जाए, क्योंकि आपके दो मत होते हैं, करना और ना करना। परंतु मीन राशि वाले हमेशा बहुत ही बुद्धिमान और बहुत ही मेहनत करने वाले भी माने जाते हैं। मीन राशि वाले धार्मिक प्रवृत्ति के भी होते हैं। देवगुरु बृहस्पति की कृपा से इनके अंदर ज्ञान का भंडार होता है। मीन राशि वाले हमेशा सत्य के रास्ते में चलने वाले और गहन सोच करने वाले, इनके मन में हमेशा कोई न कोई सोच विचार चलता रहता है, कोई न कोई विषय को लेके, कोई न कोई बात को लेके हमेशा ये बहुत गहरे तरीके से सोचते रहते हैं। तो कहा जाए कि दो मीन राशि वाले हमेशा एक मानवता की मिसाल भी पेश करते हैं। तो मीन राशि वाले बहुत ही अच्छे लोग कहलाते हैं, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का आधिपत्य होता है।
इस राशि में देवगुरु बृहस्पति का आधिपत्य राशि मानी जाती है। इसके वजह से ये समाज में एक बहुत अच्छी अपनी स्थिति बना के रखते हैं। समाज में मान सम्मान इनको हमेशा प्राप्त होता रहता है। तो आइए जान लेते हैं कि 2023 में करियर के लिहाज से कैसा रहने वाला है। 2023 करियर के लिहाज से स्टार्टिंग में तो बेहतर रहेगा। देवगुरु बृहस्पति आपके मीन राशि में ही जैसे गोचर कर रहे हैं, अप्रैल से वो बदल देंगे राशि, राशि गोचर उनका बदल जाएगा, मेष में जैसे जाएंगे, उसके पहले तक आपकी स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है। और हो सकता है यदि आप अपनी जॉब वगैरह यदि आप करते हैं तो उसका परिवर्तन करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको मौका मिल सकता है, परंतु ज़्यादा बेहतर है जो आप कर रहे हो उसे ही करते रहें तो ज़्यादा ठीक है। यदि करना ही चाहते हैं तो साल के स्टार्टिंग में ही पहले ही कर लें, अप्रैल के बाद करना अच्छा नहीं रहेगा। और व्यापारियों को भी विशेष लाभ मिलने वाला है। यदि आप खासकर कोई विदेश से व्यापार है, जहां आप रहते हैं उससे बाहर से है, विदेश से कोई व्यापार वगैरह आप करते हैं तो उसके लिए 2023 बेहतर कहा जाएगा। हाँ, इस बात का ध्यान रखना होगा कि साढ़े साती की शुरुआत होने वाली है। 17 जनवरी से शनिदेव अपनी राशि परिवर्तन करेंगे, कुंभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं और आपकी राशि से मीन राशि से बारहवें हो जाएंगे, तो आपके ऊपर साढ़े साती का भी प्रभाव रहने वाला है, स्टार्टिंग होने वाली है, तो इसका भी प्रभाव रहेगा। तो कहीं ना कहीं आपको हर कार्य को बड़े सावधानीपूर्ण तरीके से करना होगा और इस बात का विशेष ध्यान रखना होगा कि जो भी काम करें तो सही तरीके से, ना कि गलत तरीका अपनाएं। यदि सही तरीके से और अच्छी मेहनत करते हैं तो साढ़े साती तो अपना प्रभाव तो दिखाएगी ही, परंतु फिर भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो कहा जाए कि 2023 करियर के लिहाज से व्यवसायियों के लिए मिला जुला कहा जा सकता है। पूर्वार्ध में तो अच्छा रहेगा, परंतु उत्तरार्ध में कुछ समस्याएं बन सकती हैं। अब बात कर लेते हैं घर परिवार की, नाते रिश्तों की। 2023 घर परिवार के हिसाब से कैसा रहने वाला है? तो 2023 को कहा जाए तो मिला जुला कहा जा सकता है। 2023 में कुछ लोगों का सपोर्ट तो मिलेगा, घर के सदस्यों का सपोर्ट तो मिलेगा, परंतु कहीं ना कहीं कुछ बीच बीच वाद विवाद जैसी स्थिति भी पैदा हो सकती है, या किसी पुरानी संपत्ति को लेके, पुराने मामलों को लेके, पुराने जो लड़ाई झगड़े थे या वाद विवाद था उनको लेके पुनः तकलीफें हो सकती हैं। और पार्टनर के साथ भी, लाइफ पार्टनर के साथ भी कुछ वाद विवाद जैसी स्थितियां पैदा हो सकती हैं। तो वैवाहिक जीवन को संभालने की भी जरूरत होगी।
और हाँ, एक बात ज़रूर है, खुश खुशखबरी रहेगी आपके लिए कि 2023 में यदि आप संतान की प्लानिंग कर रहे थे, संतान की प्राप्ति की इच्छा आप रखते थे, तो 2023 में संभव है कि आपको संतान की प्राप्ति हो, या संतान है तो संतान को विशेष सफलताएं प्राप्त हों, जिससे आपका वर्ष सुखमय रह सकता है। तो 2023 कहा जाए तो परिवार की स्थिति से हिसाब से भी मिला जुला रहेगा। ज़रूरत होगी आपको अपने वाणी में संयम रखना और हर निर्णय को बहुत सोच समझ के करना। तो 2023 को भी परिवार के लिहाज से भी बेहतर बनाया जा सकता है, परंतु लास्ट तक बने रहिएगा, हम उपाय जानेंगे जिससे ये जो सभी समस्याएं हैं वो दूर हो जाएंगी। अब बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। 2023 में स्वास्थ्य की स्थिति कैसी रहेगी? तो 2023 जैसे ही शनि देव का 17 जनवरी से राशि परिवर्तन होगा, गोचर बदलेगा, तो कहीं ना कहीं साढ़े साती का प्रभाव होगा और जिसकी वजह से मानसिक टेंशन जैसी स्थितियां पैदा हो सकती हैं। परंतु देवगुरु बृहस्पति आपकी रक्षा करेंगे। देवगुरु बृहस्पति भी अप्रैल से अपना राशि परिवर्तन करने वाले हैं, तो देवगुरु बृहस्पति की कृपा से स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, परंतु हाँ, कुछ पेट जन्य तकलीफें हो सकती हैं, तो आपको अपने खान पान में संयम रखना बहुत ज़रूरी होगा और अपने स्वास्थ्य को विशेष रूप से ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि देखिए हमारा स्वास्थ्य यदि बेहतर है तो सब कुछ हम बेहतर बना सकते हैं। <clears throat> तो स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना ज़रूरी होगा। हाँ, आपको इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि कोई गंभीर बीमारी ना पकड़े, क्योंकि साढ़े साती वगैरह में ऐसी समस्याएं बन सकती हैं जिससे गंभीर लंबे समय तक चलने वाली बीमारियां बन सकती हैं, तो उनसे भी सावधान रहने की ज़रूरत होगी। तो इसके लिए आपको योग प्राणायाम वगैरह करना और समय-समय पर अपने स्वास्थ्य का चेकअप चेकअप वगैरह करवाना और हर तरह से कहा जाए कि 2023 में स्वास्थ्य को अपने आप विशेष नंबर वन में रखें और फिर बाकी काम बाद में रखें, तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं आर्थिक स्थिति की, फाइनेंस की और स्टूडेंट की। तो आर्थिक स्थिति के हिसाब से, फाइनेंस के हिसाब से 2023 स्टार्टिंग में जैसे शनिदेव राशि गोचर बदलेंगे, साढ़े साती चालू होगी, तो कहीं ना कहीं अनावश्यक खर्चे ना चाहते हुए भी कुछ ना कुछ खर्चे बन सकते हैं। और निवेश भी यदि आप करते हैं तो बेहद सावधान रह के अच्छे से जान समझ के करें, नहीं तो इससे कुछ समस्याएं पैदा हो सकती हैं।
तो परंतु देवगुरु बृहस्पति का जैसे ही गोचर होगा, अप्रैल से अपना गोचर बदलेंगे, वैसे ही आपको कुछ जो समस्याएं बनने वाली हैं साल के स्टार्टिंग में, तो उस समस्याओं में कुछ राहत मिलेगी। तो कहा जाए कि धर्म के रास्ते में चलना, सही रास्ते में चलना और अपने बजट को कैलकुलेट करना, जो भी आप पैसा खर्चा कर रहे हैं, जो आय हो रही है, जो व्यय हो रहा है, जो खर्चे हो रहे हैं, उनको ट्रैक करना, उनको लिखना कि आप कितनी इनकम कर रहे हैं और कितना खर्चा कहाँ कहाँ हो रहा है। तो यदि ऐसा करते हैं और धर्म के रास्ते में, सही रास्ते में चलते हैं और देवगुरु बृहस्पति की कृपा से मैनेज किया जा सकता है। तो दिन के आ, साल के पूर्वार्ध में जो समस्याएं रहेंगी धन से संबंधित, उत्तरार्ध में कुछ कम होंगी। और अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट की। तो स्टूडेंट के लिए साल पूर्वार्ध में बेहतर रहने वाला है। देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद आपको प्राप्त होने वाला है, जिससे आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। हाँ, परंतु इस बात का जरूर ध्यान रखना होगा कि मेहनत करने से पीछे ना हटे। यदि आप मेहनत करते हैं तो जितनी मेहनत करेंगे उतनी ही सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। तो मेहनत करने से पीछे यदि नहीं हटते हैं तो 2023 को आप बेहतर बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं प्रिय दर्शकों उस उपाय की जिसको करने से 2023 साढ़े साती तो चल ही रही है, परंतु फिर भी अपने 2023 को आप बहुत बेहतर बना सकते हैं। तो पहली चीज तो यह है कि आपको बृहस्पतिवार का व्रत करना चाहिए, बृहस्पति देव की आराधना करना चाहिए। बृहस्पतिवार को व्रत करें, केले के पेड़ को सींचें, पूजन करें, बृहस्पति देव की आराधना करें। और वर्ष के यदि ज़्यादा संभावना हो तो जैसे बृहस्पतिवार को पीले वस्त्र वगैरह धारण करना और शनिदेव की आराधना भी करना बहुत ज़रूरी होगा। तो शनिदेव को बेहतर साढ़े साती के प्रभाव से बचने के लिए आपको हनुमान जी की भी आराधना करना चाहिए। यदि आप संभव रोज ना हो सके, यदि रोज संभव हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि हनुमान चालीसा का पाठ करना, यदि संभव हो तो सुंदरकांड का पाठ करना, नहीं संभव हो तो कम से कम शनिवार या मंगलवार या तो कम से कम शनिवार हनुमान चालीसा, सुंदरकांड का पाठ करना और हनुमान जी को चोला चढ़ाना और पीपल वृक्ष के नीचे तेल का दिया जलाना, ये सब चीज़ें, जैसे शनि चालीसा भी आता है तो उसका पाठ करना, और सबसे बड़ी बात है कि शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए, साढ़े साती से बचने के लिए और सभी समस्याओं से, जीवन में सभी समस्याओं से बचने के लिए सत्य रास्ते में चलना और जी तोड़ मेहनत करना। हमारा जो भाग्य बनता है वो कर्म से ही बनता है। यदि हम अच्छे कर्म करते हैं तो हमको उनका जरूर फल मिलने वाला है। हाँ, कभी पहले और कभी लेट, पर मिलता जरूर है। इसलिए हमेशा सत्य के रास्ते में चलें। तो आपको हनुमान जी की शरण पकड़े रखना है 2023 में और हमेशा ही, तो आपके शनि साढ़े साढ़े साती के प्रभाव से बच सकेंगे। शनिदेव का भी आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सकेगा। तो दर्शकों, ये रहे कुछ उपाय जिन्हें यदि आप करते हैं तो 2023 को बेहतर बना सकते हैं। और रही बात साढ़े साती की, तो कोई भी ग्रह स्थिति हो, साढ़े साती हो, ढैया हो या और भी कोई ग्रहों के गोचर बदलते हैं, वो सभी डिपेंड करते हैं आपकी कुंडली के ऊपर। हमने जो ये फलादेश बताया वार्षिक राशिफल, ये कितना परसेंट सही होगा, कितना गलत होगा, ये डिपेंड करेगा आपकी जन्म कुंडली के ऊपर। यदि जन्म कुंडली में शनिदेव की स्थिति और भी ग्रहों की स्थिति बेहतर है तो साढ़े साती का प्रभाव होगा तो है ही, परंतु बहुत ही कम मात्रा में, जो कि कोई विशेष समझ में नहीं आने वाला है। और यदि स्थिति ठीक नहीं है तो ये चीज़ें घटित हो सकती हैं। तो कहा जाए कि हमें कभी भी कोई ग्रह स्थिति से या साढ़े साती से किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। भगवान की शरण में यदि हम रहते हैं, भगवान के ही सभी बनाए हुए ग्रह हैं और सत्य के रास्ते में, कर्म के रास्ते में चलते हैं, तो सभी समस्याओं से, ये देखिए समय है आया है, कभी बुरा तो कभी अच्छा। तो जब बुरा समय आएगा तभी अच्छा समय आने वाला है। यदि हम सोचें कि नहीं हमेशा अच्छा समय रहे तो संभव ही नहीं है, क्योंकि सिक्के के दो पहलू हमेशा होते हैं। यदि सुख है जीवन में तो कभी दुख होगा और दुख है तो सुख होगा, ये पक्की बात है। तो हमेशा सत्य के रास्ते में चलना, भगवान की शरण में रहना और कर्म करते रहना, बस यही सूत्र होता है, यही सबसे बड़ा उपाय होता है सभी समस्याओं से बचने के लिए। तो प्रिय दर्शकों, ये रहा मीन राशि वालों का 2023 का वार्षिक राशिफल। यदि आप दैनिक राशिफल, मासिक राशिफल या ज्योतिष से जुड़ी हुई और जानकारियां, सनातन धर्म से जुड़ी हुई और भी जानकारियां प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।